रात में चावल, दही और सत्तू का सेवन करने से माँ लक्ष्मी का निरादर होता है। जिन व्यक्तियों को आर्थिक कष्ट हो, उन्हें इन वस्तुओं का रात्रि में सेवन नहीं करना चाहिए। रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा की तस्वीर लगाने से बरकत होती है। चींटियाँ, कॉकरोच, चूहे या अन्य प्रकार के कीड़े मकोड़े रसोई घर में घूम रहे हैं तो सावधान हो जाइए, यह आपकी सेहत और बरकत को खा जाएँगे। किचन को हमेशा साफ सुथरा और सुंदर बनाकर रखें। भोजन की थाली को हमेशा चटाई या टेबल पर सम्मान के साथ रखें। खाने की थाली को एक हाथ से कभी ना पकड़ें। भोजन करने से पूर्व ईश्वर को याद जरूर करें। भोजन करते समय किसी से बात या गुस्सा ना करें। परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन करें। भोजन करते समय मुंह को पूरब या उत्तर की तरफ रख के बैठना चाहिए। संभव हो तो रसोई में ही बैठकर भोजन करना चाहिए, इससे राहु शांत होता है। भोजन करते समय कभी भी जूते चप्पल नहीं पहनना चाहिए। भोजन करने के बाद कभी भी थाली में हाथ नहीं धोना चाहिए। थाली में कभी भी जूठन नहीं छोड़ना चाहिए। किचन के नल से पानी का टपकना आर्थिक क्षति का संकेत है। घर में कहीं से भी पानी टपक रहा हो, उसे तुरंत ठीक कराना चाहिए। सप्ताह में एक बार किचन में समुद्री नमक के पानी से पोंछा लगाने से घर में शांति बनी रहती है। घर की सारी नेगेटिव ऊर्जा समाप्त हो जाती है। घर में कभी भी क्लेश नहीं होता है और माँ लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।